मुश्कार दोस्तों! कैसे हैंआप सब? स्वागत करता हूँ आज मैं आपको अपने चैनल पर कामना करता हूँ आच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि दिवाली कब है चौदा को या पंधरो को दिवाली की सही तिथी क्या है लक्षमी गनेश पूजन का शुम मूरत क्या है शुम मूरत कितने बज़े है प्रदोशकाल का शुम मूरत कितने बज़े है किस दिन है अमवस्या किस दिन शुरू होगी और किस दिन तक रहेगी और कैसे करे बही खाता का पूजन तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है मित्रो पूरा देखिएगा वीडियो मित्रो दिवाली के दिन भगवान राम लंका पर विजे पाकर माता सीता को लेकर चौदव वर्षों का वनवास काट कर वापस अयोध्या आये थे अंगलकारी योग है कि शनिवार शनी जी स्वग रही मकर राशी में है यह योग व्यापार के लिए लापकारी एवं जनता के लिए शुब फलदाई रहेगा कई वर्षों बाद यह दुरलब संयोग बनता है तंत्र पूजा के लिए दिपावली पर को विशेश माना जाता है इस वर्ष 14 नवंबर दिन शनिवार को दिवाली है मित्रो सन 1521 से करीब 499 साल बाद ग्रहों का दुरलब योग देखने को मिलेगा लेकिन इस बार दोनों दिवाली याने चोटी दिवाली और बड़ी दिवाली याने लक्ष्मी पूजन एक ही दिन पढ़ रहा है दोनों दिवाली की दोनों तिथी एक ही दिन पढ़ने के कारण और शनी एवं ग्रू ग्रू से के अपनी ही राशी में होने के कारण शुर्व संयों का निर्मान हो रहा है जिससे आर्थिक स्थिती बहुत ही मजबूत होगी और धन धान की कोई भी कमी नहीं होगी 12 नवंबर 2020 को रात 9.30 बजे से त्रेयो दिशी तिथी आरंब हो जाएगी जो 13 नवंबर की शाम 5 बचकर 69 मिनट तक रहेगी उसके उपरांत चतुरदशी तिथी आरंब हो जाएगी जो 14 नवंबर को दो बचकर 16 मिनट तक रहेगी उसके बाद आमावस्या शुरू हो जाएगी जो 15 नवंबर को सुबे 10 बचकर 36 मिनट तक रहेगी दिवाली की पूजा रात में ही होती है इसलिए 14 नवंबर को दिवाली मनाई जाएगी वहीं चतुरदशी 13 से आरंब होकर 14 तक रहेगी तो लक्षमी पूजन के दिन ही नरक चतुरदशी भी मनाई जाएगी लेकिन दान और स्नान 15 नवंबर को ही किया जाना चाहिए जिना मित्रो इस बार महालक्षमी और गनेश की पूजा 14 नवंबर याने शनिवार को होगी पूजा का शुब मूरत शाम साड़े 5 बजे से लेकर 7 बज कर 24 मिनट तक रहेगा पूजा करने के शुब समय अवधी 1 गंटा 56 मिनट की होगी प्रदोश काल शाम साड़े 5 बजे से रात 8 बज कर 7 मिनट तक रहेगा वहीं व्रिशप काल साड़े 5 से साड़े 7 तक रहेगा अब आवस्याती थी 14 नॉवंबर दो हजार दोभर को 2 बज कर 17 मिनट बजे से शुरू होकर दूसरे दिन 15 नॉवंबर को सुबर 10 बजे तक रहेगी 14 नॉवंबर दिवाली के दिन रात 8 बज कर 10 मिनट तक स्वाती नचत्र रहेगा उसके बाद पूरी रात विशाखा नचत्र रहेगे पूरे दिन सरवार्थ सिध्धी योग रहेगा शनिवार को प्रदोशकाल में स्वाती से बना सिध्ध योग कार सफलता के लिए बहुत ही अच्छा और शुब माना गया है स्वाती नचत्र चल सग्यक नचत्र होने के कारण वाहन लेने देने उद्योग कर्म, दुकानदारी, चित्रकाली, शिक्षक, स्कूल, शिंगार, प्रसाधन एवं अन्य कर्म के लिए अच्छा माना जाता है मित्रो दिवाली पर मा लक्ष्मी, गनेश भगवान और मा सरस्वती की पुजा की जाती है तीनों मूर्ती, एक साथ स्थापित करने चाहिए लाल कपड़ा विछा कर चौकी पर लक्ष्मी वा गनेश की मूर्तियां इस प्रकार रखें कि उनका मुख पूर्व या पस्चिम में ही रहे लक्ष्मी जी, गनेश जी की दाइनी ओर रहें और पूजन करता मूर्तियों के सामने की तरफ बैठें कलश को लक्ष्मी जी के पास चाबनों पर रखें मित्रो नारियल को लाल वस्तर में इस प्रकार लपेटें कि नारियल का अध्रभाग दिखाई देता हो वह इसे कलश पर रखें या कलश वरुन का प्रती है दो बड़े दीपक रखें एक में घी भरें दूसरे में तेल एक दीपक चौकी के दाएं और रखें वह दूसरा मूर्तियों के चरणों में इसके अतरिक्त एक दीपक गनेश जी के पास भी रखें दिवाली पूजन सामगरी अपने सामर्ज के अनुसार रखें इसमें लक्षमी जी को कुछ वस्तुएं विशेश प्रिये हैं उनका उपयोग करने से वे शीगरी प्रसंद होती है इनका उपयोग अवश्य करना चाहिए मित्रो वस्तुए है लाल, गुलाबी या पीले रंका रश्मी वस्तुए होता है माताजी को पुष्ट में कमल वगुलाब प्रिये है फल में श्रीफल, सीता फल, बेर, सिंघाडे बहुत ही प्रिये है संद में केवडा, गुलाब, चंदन, इत्र का प्रयोग इनकी पुजा में जरूर करें, अवश्य करें, अनाज में चावल तथा मिठाई में, घर में बनी शुदता, पूर्ण, केसर की मिठाई या हल्वा, शीरा या नयवेद्य उप्योगत रहेगा, मित्रों, प्रताज के ल बोजपत्र या पूजन में उप्योग करना चाहिए, मुर्तियों के वाली चौकी के सामने छोटी चौकी रख कर उस पर लाल वस्तर बिछाए, कलश की और एक मुठी चावल से लाल वस्तर पर नवग्रत की प्रतीक नव धेरियां बनाए, गणेश जी की और चावल की 16 धेर बनी रहेगी, इस मंत्र का जाप लाल आसन पर बैठ कर करेंगे, जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, मंत्र पढ़ते समय, अपने सामने लक्ष्मी मा की तस्वीर या मूर्ती रखें, इस मंत्र को कम से कम 108 बार पढ़ें, ओंग श्रिंग रिंग, क्लिंग त्रिभुवन महा पिले लीजिए और नौगरस तोत्र गोलिए, इसके बाल भगवती शोडश मात्रिकाओं का भी पूजन किया जाता है, सभी देवी देवताओं को नमस्कार कर पूजा समगरी चड़ा दीजिए, दिवाली पूजन परमालक्ष्मी की आर्ती गाकर पूजा का समापन करें, इ अवीन खाता पुस्तकों पर केसर युक्त चंदन से या फिर लाल कुमकुम से स्वस्तिक का चिन बनाना चाहिए, इसके बाद इनके उपर श्री गणशाय नमह लिखना चाहिए, इसके साथ ही एक नई थैली लेकर उसमें हल्दी की पांच गाठें, कमलगठा, अक्षत, प्रशना रख कर थैली में भी स्वस्तिक का चिन लगा कर सरस्वती मा का स्मरण करना चाहिए, मित्रों। उनका ध्यान करता हूँ, ध्यान करने के बाद बही खातों का गंद, पुष्प, धूप, दीप, नैविद से बूजन करना चाहिए, जहां पर नौगरह बनाया गया हो, वहां पर रुपया, सोना चांदी का सिक्का, लक्षमी जी की मूर्ती या मिटी के बने हुए श्री लक के इदाहिने और एक पंच मुखी दीपा का वश्य जलाएं, जिसमें घी या तिल का तिल प्रयोग किया जाता है, तो मित्रों ये थी कुछ बहुत ही मतुकूर जानकारी दिवाली से संबंधित दिवाली के विशे में, जो मैंने सुचा आप से साजा करनी चाहिए, मित्रों है, जिसका आप समाधान या निवारण करना चाहते हैं, जो जरूर से जरूर हमें संपर कर सकते हैं, नीचे दे हुए वाटसअप नंबर पर आपकी सारे समस्या का समाधान किया जाएगा, मित्रों मुझे आचारे राजपांडे को इजाज़त दें, मैं आप से एक लिए वडियो में, तब तक के लिए नमश्कार हूँ